Hi friends, welcome back to my channel study with MSA. तो आज हम जिस स्टोरी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिसकी समरी आज हम देखने वाले हैं, उसका टाइटल है the letter, जो लिखी गई थी गुजराती राइटर Dhumketu के द्वारा। और गुजराती में इस स्टोरी का टाइटल है post office. कहानी की शुरुआत करने से पहले हम राइटर के बारे में कुछ डिटेल्स देखें। हमारे जो राइटर है Dhumketu, उनका ओरिजिनल नाम gaurishankar Govardhanram Joshi है। उनका जन्म 12 दिसंबर 1892 में वीरपुर में हुआ था और उनकी डेथ 11 मार्च 1965 में हुई थी। उनके कुछ फेमस वर्क्स देखें तो उनमें उनके कुछ shortstory collections है। उसमें सबसे पहले अवशेष जो 1932 में पब्लिश की गई थी, उसके बाद प्रदीप जो 1933 में, चंद्रलेखा जो उन्नीस सौ उनसठ में, निकुंज जो 1960 और वसंत कुंज जो 1964 में पब्लिश की गई थी। तो आज की जो हमारी स्टोरी है उसका मेन कैरेक्टर अली नामक एक बूढ़ा व्यक्ति है जो पहले कभी शिकारी हुआ करता था। वो अपनी शिकार करने की स्किल्स के लिए जाना जाता था। तो कहानी की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि सुबह जल्दी एक बूढ़ा इंसान फटे हुए अपने कपड़े पहनकर शहर के रास्ते पर चल निकला है। उसके हाथ में सहारे के लिए एक लाठी है। उसने सुबह की ठंडी हवा से बचने के लिए अपने फटे हुए कपड़ों को टाइटली पकड़ा हुआ है। प्रभात के समय में कुछ घरों में से अनाज पीसने की और महिलाओं के गाना गाने की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। कुत्तों के भौंकने की आवाज़, पक्षियों के चहचहाने की आवाज़ और सुबह सवेरे जल्दी काम पर जाने वाले लोगों के अलावा पूरा शहर गहरी नींद में सो रहा था और सुबह की ठंडी हवाएँ उनकी नींद को और गहरी बना रही थी। पर यह बूढ़ा इंसान बिना रुके निरंतर चला जा रहा था। वो जिस रास्ते पर चल रहा था उसकी एक और लेन में वृक्ष थे और दूसरी तरफ एक पब्लिक गार्डन था और गार्डन के अंत में एक बिल्डिंग खड़ी थी। इस बिल्डिंग को देखते ही उस इंसान की आँखों में चमक आ जाती है, जैसे किसी श्रद्धालु को, किसी यात्रालु को अपने पवित्र धर्म स्थल पर पहुंचकर आनंद होता है, उसी प्रकार की खुशी उसके चेहरे पर दिखाई दे रही थी। इस बिल्डिंग के बाहर पुराने बोर्ड पर नए छपे हुए शब्दों में लिखा था post office. ये बूढ़ा इंसान जल्दी से जाकर post office की बेंच पर बैठ गया। वहाँ दो तीन इंसानों के काम करने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। धीरे धीरे सुबह होती है और हर रोज़ की तरह post office का काम शुरू हो जाता है। वहाँ post office में बारी बारी से जिन लोगों के खत आए हुए थे उनके नाम बोले जाते हैं। यहाँ जो बूढ़ा इंसान है वो बड़ी ही आतुरता के साथ बहुत ही ध्यानपूर्वक इन सबको सुन रहा था। तभी एक नाम बोला जाता है, coachman Ali. ये सुनते ही वो बूढ़ा इंसान खड़ा होकर दरवाजे के पास खत लेने के लिए चला जाता है। तभी वो इंसान जो सबके नाम बोल रहा था वो कहता है कि गोकुल भाई कौन है? तब वो बूढ़ा इंसान कहता है कि आपने अभी जिनका नाम लिया वो coachman Ali मैं ही हूँ।
मैं ख़त लेने के लिए आया हूँ। तब post office का क्लर्क postmaster से कहता है कि ये इंसान पागल है जो ऐसे ख़त के लिए डेली यहाँ पर आता है जो कभी आने वाला ही नहीं है। यहाँ से पता चलता है कि जो बूढ़ा इंसान था उनका नाम अली था। अली वापस जाकर बेंच पर बैठ जाते हैं, जहाँ वो आखिरी पाँच सालों से बैठकर ख़त का इंतज़ार कर रहे हैं। दरअसल यहाँ जो अली है वो अपने ज़माने में एक शातिर शिकारी हुआ करता था। दिन के अंदर एक शिकार न करे तब तक उसका दिन नहीं गुजरता था। शिकार करने की जैसे उसे लत लग गई थी। उसकी आंखें और कान बहुत ही ज़्यादा तेज थे। पर जैसे जैसे अली की उम्र बढ़ने लगी वैसे उनकी ज़िंदगी ने एक नया मोड़ लिया और उन्होंने अपने सारे पुराने काम छोड़ दिए। अली की एकलौती संतान उनकी बेटी Mariyam की शादी एक सिपाही के साथ, एक सोल्जर के साथ हुई और वो अपने पति के साथ पंजाब रहने के लिए चली गई। Mariyam को वहाँ पर गए पाँच साल हो गए, लेकिन उसका कोई ख़त या कोई ख़बर अली को नहीं मिलती। अली अपनी बेटी के ख़त के लिए पिछले पाँच सालों से ठंडी, गर्मी या बारिश की परवाह किए बिना डेली post office में आते हैं। अपनी बेटी के गम में अली को अपने शिकार किए हुए पक्षियों की वेदना और उनका दुख समझ में आता है। उस दिन से अली हर रोज़ सुबह के चार बजे एक आशा के साथ, एक उम्मीद के साथ post office में पहुंच जाते हैं। post office ऐसी जगह है जहां पर दुनिया के और लोग आना तक पसंद नहीं करते। वो जगह अली के लिए किसी धर्म स्थल के समान बन चुकी थी। वहाँ काम करने वाले लोग उनका मजाक बनाते थे। कभी कभी ख़त नहीं आया होता था तब भी अली का नाम बोलते और उनके चेहरे के एक्सप्रेशन को देखकर हंसने लगते। पर अली एक अनंत विश्वास के साथ, एक श्रद्धा के साथ हर रोज़ वहाँ पर आते थे और शाम को खाली हाथ निराश होकर लौट जाते थे। एक दिन हर रोज़ की तरह अली वहाँ पर आते हैं। जिनके ख़त आए हुए थे उनके नाम बोले जाते हैं और अंत में सब वहाँ से चले जाते हैं। अली वहाँ से खड़े होते हैं और post office को सैल्यूट करते हैं और वहाँ से निकल जाते हैं। उनके जाने के बाद post office में सब उनका मजाक बनाते हैं, उनको पागल कहते हैं और बातें करते हैं कि जिस तरह से कवियों की अलग दुनिया होती है वैसे ही इन पागलों की भी एक अलग दुनिया होती है। ऐसी तैसी बातें कर कर वो हंसने लगते हैं। उस दिन के बाद अली बहुत दिनों तक post office नहीं आते, पर वहाँ के लोगों को अली के प्रति ज़रा भी सहानुभूति नहीं होती। पर सबको ये जानना था कि आखिर किस वजह से अली ने यहाँ पर आना छोड़ दिया। कुछ दिनों के बाद अली वापस से post office आते हैं, पर इस बार उन्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही थी और उनके चेहरे पर ज़िंदगी के सूर्यास्त की निशानियाँ साफ दिखाई दे रही थी। अली postmaster के पास जाते हैं और कहते हैं कि मास्टर साहब, मेरी Mariyam का कोई ख़त आया है क्या? तब postmaster बड़ी ही जल्दी में थे और उन्होंने गुस्से में अली को जैसा तैसा बोल दिया।
अली कहते हैं कि मेरा नाम अली है साहेब। तब postmaster ने कहा, हाँ मुझे पता है, पर तुम क्या सोचते हो, तुम्हारी Mariyam का नाम यहाँ रजिस्टर है क्या? तब अली ने कहा कि अगर नहीं है तो मेहरबानी करके कर लीजिए, क्योंकि अगर मैं यहाँ ना हुआ और मेरी Mariyam का ख़त आया तब आपके किसी काम में आएगा। ये सुनकर postmaster बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो गए और अली पर चिल्लाने लगे और कहते हैं कि तुम्हें क्या लगता है, तुम्हारी बेटी Mariyam का ख़त आएगा तो हम उसे खा जाने वाले हैं क्या? इतना कहने के बाद postmaster वहाँ से निकल गए। अली धीरे धीरे post office को देखते हुए बाहर आते हैं। उनकी आंखें आंसुओं से भर चुकी हैं। वो अपने आप को निसहाय महसूस कर रहे थे। तब अली को अपने पीछे से आते हुए क्लर्क की आवाज़ सुनाई देती है। वो उसे रोकते हैं और एक पुरानी डिब्बिया में से पांच सोने के सिक्के निकालते हैं और उस क्लर्क के हाथ में रख देते हैं और कहते हैं कि ये सिक्के आपके किसी काम में आएंगे, अब मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, पर इसके बदले में क्या तुम मेरा एक काम करोगे? तो उस क्लर्क ने पूछा कि कौन सा काम? तब अली ने आकाश की तरफ इशारा करके पूछा कि वहाँ क्या है? तो उस क्लर्क ने कहा कि स्वर्ग है। अली ने कहा कि मैं अल्लाह को, ईश्वर को साक्षी रखकर आपको ये सिक्के दे रहा हूँ, पर अगर मेरी बेटी Mariyam का ख़त आएगा तो तुम्हें उसे मुझ तक पहुँचाना होगा। क्लर्क ने पूछा कि पर कहाँ पहुँचाना होगा? तब अली कहते हैं कि मेरी कब्र पर। क्लर्क ये सुनकर चौंक जाता है। तब अली कहते हैं कि हाँ, ये बिल्कुल सच है, आज मेरा आखिरी दिन है, पर मुझे बहुत ही ज़्यादा दुख है कि ना ही मैं अपनी बेटी को देख सका और ना ही उसकी कोई ख़बर मुझ तक पहुंची। जब क्लर्क वहाँ से जाने लगा तब उसने देखा कि अली की आंखों में आंसू थे। उस दिन के बाद अली कभी भी वहाँ पर दिखाई नहीं दिए और ना ही किसी ने उनका पता लगाने की कोशिश की। पर कुछ दिनों के बाद होता कुछ यूँ है कि जो postmaster है वो बहुत ही ज़्यादा चिंताग्रस्त नज़र आते हैं। दरअसल उनकी जो बेटी है वो किसी दूसरे शहर में थी और वो बहुत ही ज़्यादा बीमार थी और वो अपनी बेटी की खबर जानने के लिए बेचैन थे। तभी वहाँ बहुत सारे ख़त लाए जाते हैं और ख़तों के ढेर में से postmaster एक ख़त उठाते हैं और देखते हैं तो उस पर Coachman Ali का नाम लिखा हुआ था। उनको जैसे बिजली का झटका लगा हो वैसे उनके हाथ से वो ख़त छूट कर नीचे गिर जाता है। तब उनको बूढ़े अली की याद आती है। वो सोचते हैं कि यकीनन ये ख़त Mariyam का है जिसने अली के लिए ये ख़त भेजा है। तब postmaster Laxmidas नामक एक क्लर्क को बुलाते हैं। ये वही क्लर्क है जिसको अली ने पाँच सोने के सिक्के दिए थे। postmaster कहते हैं कि ये ख़त Coachman Ali के लिए आया है, वो अभी कहाँ है? तब Laxmidas ने कहा कि मैं पता लगा लूँगा। पूरे दिन postmaster अपनी बेटी के ख़त का इंतज़ार करते रहते हैं। वो रात को भी चैन से सो नहीं पाते।
वो सुबह तीन बजे उठकर post office में आकर बैठ गए और अली का इंतज़ार करने लगे। वो अली को अपने हाथों से वो ख़त देना चाहते थे। अब postmaster को अली के दुख का एहसास होता है। सिर्फ एक दिन अपनी बेटी के ख़त का इंतज़ार करने पर और न मिलने पर वो इतने ज़्यादा चिंतित हो गए। तब उनको पाँच सालों से अपनी बेटी के ख़त का इंतज़ार करने वाले अली की पीड़ा, उनका दुख समझ में आता है। सुबह के पाँच बजने के करीब दरवाजे पर एक दस्तक सुनाई देती है। उनको लगता है कि यकीनन ये अली होना चाहिए। वो जल्दी से अपनी कुर्सी पर से खड़े हो जाते हैं और एक चिंतित पिता की तरह दूसरे चिंतित पिता को मिलने के लिए दरवाज़ा खोलते हैं और कहते हैं कि आओ अली आओ। वो देखते हैं कि बूढ़े अली लकड़ी के सहारे आँख में आंसू लिए वहाँ पर खड़े हैं। पर जैसे ही वो पास गए कि तुरंत ही अली की आंखों की चमक की वजह से पीछे हट गए। तब Laxmidas दूसरे कमरे से उठकर वहाँ आ पहुँचता है और पूछता है कि कौन था सर, क्या वो अली थे? वो दरवाजे की तरफ देखते हैं तो वहाँ पर कोई भी नहीं होता। तब post मास्टर Laxmidas की तरफ देखते हैं और कहते हैं कि मैं अली से बात कर रहा था। ये सुनकर Laxmidas एकदम से चौंक जाता है और कहता है कि ये नामुमकिन है, क्योंकि अली की मौत तो तीन महीने पहले ही हो चुकी है। जब post मास्टर ये सुनते हैं तो वो शौक हो जाते हैं। Mariyam का ख़त दरवाजे के पास पड़ा हुआ था। अली का चेहरा post मास्टर की आंखों के आसपास घूम रहा था और वह दरवाजे पर होने वाली दस्तक और वो इंसान जिसको उन्होंने देखा था वो कौन था, इस सोच में पड़ गए। धीरे धीरे सुबह होती है और post office का काम शुरू हो जाता है। Post office में सभी लोग आने लगते हैं, पर इस बार postmaster हर ख़त को ध्यान से देखने लगते हैं। उसी दिन शाम को postmaster और Laxmidas अली की कब्र पर जाते हैं और वहाँ पर Mariyam का ख़त रख देते हैं कि जिसका इंतज़ार बूढ़े अली पाँच सालों से कर रहे थे। उसके बाद वो दोनों वापस आ जाते हैं। Post मास्टर को इस बात का बड़ा दुख होता है कि वो कभी भी अली की भावनाओं को समझ न सके। और यहाँ पर यह कहानी ख़त्म हो जाती है। तो कहानी के प्लॉट को, इसकी थीम को अगर ध्यान से देखा जाए तो उसके मध्य में पत्र है, यानी कि ख़त जो letter है वो है। सबसे पहले अली अपनी बेटी Mariyam के ख़त के लिए पाँच साल तक इंतज़ार करते हैं और post office के चक्कर लगाते हैं और अंत में उसी के इंतज़ार में उनकी मौत हो जाती है। और कहानी के अंत में post मास्टर के जिनकी बेटी बीमार थी वो अपनी बेटी के ख़त का इंतज़ार कर रहे थे। कहानी के प्लॉट को देखा जाए तो जो हमारी कहानी का टाइटल है the letter, वो बिल्कुल ही योग्य है। गुजराती में इसका टाइटल है post office. तो ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मुलाकात होगी ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.